देखिए क्वेश्चन सेवेंथ क्या कह रहा है, one into three into three into five plus five into seven up to this is equal to this, you have to prove. ये R.D.SHarma का थर्टींथ क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखिए स्टेप वन और स्टेप टू तो बहुत आसान है, आप सबको मालूम है। एन इज इक्वल वन के लिए क्या करेंगे, एल एच एस की जब वैल्यू लिखेंगे तो वन इंटू थ्री बोले तो थ्री आएगा, और जब आर एच एस की वैल्यू लिखेंगे, एन को वन लिखो तो यहाँ वन बाहर हो जाएगा, अंदर four plus six minus one upon three, तो छः चार दस, दस माइनस एक नौ, नौ बटे तीन यानी कि तीन आएगा। तो L H S is equal to क्या हो गया, आर एच एस, यानी आपने कहा कि एन इक्वल वन के लिए ये सही है, ठीक है। बड़ा क्वेश्चन है इसलिए रब करके दोबारा लिखना पड़ेगा। स्टेप टू देखिए, ये R.D.SHarma का थर्टीन क्वेश्चन है। स्टेप टू पे हमने क्या कहा, for N is equal to K, हमने कहा दिस स्टेटमेंट इज ट्रू, ये सही है के के लिए। तो क्या आ गया, one into three plus three into five plus यहाँ क्या आएगा, two k, two k minus one into two k plus one is equal to k, यह आएगा आपका four k square plus six k minus one upon three. अब जरा देखिए ध्यान से, जब हम राइट हैंड साइड में एन को के प्लस वन लिखेंगे ना, तो चूंकि ये बड़ी वैल्यू आएगी तो इसलिए हम पहले इसको सॉल्व कर लेंगे और हम इसको देख करके हिसाब से एडजस्ट करके लिखेंगे, ठीक है। अब जरा स्टेप थ्री देखिए, स्टेप थ्री में क्या करेंगे, हम n is equal to k plus one लिखेंगे, कहाँ पर, इसके right hand left hand side में, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी, one into three plus three into five plus one. जब एन को के प्लस वन लिखोगे तो ये बन जाएगा टू के प्लस वन और ये बन जाएगा टू के प्लस थ्री, ठीक है भाई। देखो देखो क्या एन को के प्लस वन रखो ना, हम क्यों देखें, इसके पहले क्या आएगा, इससे दो कम करोगे, ये देखो ये ऑड नंबर है भाई, वन में दो बढ़ाया थ्री आया, तो थ्री में दो माइनस करोगे वन आएगा ना, तो इसमें दो माइनस करोगे तो आएगा टू के माइनस वन और इसमें दो माइनस करोगे तो आएगा टू के प्लस वन। ये ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं कि हर जगह आपने एक ही माइनस कर दिया है, देखना पड़ेगा क्या माइनस किया जा रहा है। अब इक्वेशन टू का इस्तेमाल कर दो, यूजिंग इक्वेशन टू, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये आ जाएगी, तो ये आ जाएगा k into four k square plus six k minus one upon three plus two k plus one into two k plus three.
अब प्रॉब्लम ये है, अगर मैं n को k प्लस वन यहाँ लिखता हूँ, ठीक है, तो यहाँ k प्लस वन बाहर आ जाएगा, यहाँ आएगा फोर के प्लस वन का होल स्क्वायर, सिक्स ब्रैकेट में k प्लस वन, तो बड़ा टेक्निकल फैक्टर हो जाएगा ना। अब टेक्निकल फैक्टर यहाँ करना संभव नहीं है, तो हम क्या करेंगे, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। अब सॉल्व करने का एक स्टेप हम ओमिट कर रहे हैं, हम थ्री एलसीएम लेंगे, ये थ्री यहाँ आ जाएगा, ठीक है, और ये लाइन पूरी खींच जाएगी, ये आपको डायरेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब आप क्या करो, हमारे पास ना तो कुछ फैक्टर कॉमन दिख रहा है, ना इसके फैक्टर हो सकते हैं फिलहाल, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फिलहाल पूरा ब्रैकेट खोल देते हैं, ठीक है। देखो क्या आता है, हम पूरा ब्रैकेट खोल के इसको लिख रहे हैं, क्या आएगा, कैलकुलेशन देख लीजिएगा, कैलकुलेशन गड़बड़ ना आने पाए, है ना, थोड़ा लेंदी है बस, और कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखिए फिलहाल ये ब्रैकेट खोलो तो आएगा four k cube plus six k square minus का के प्लस का थ्री। ये पहले खोलते हैं, टू के को अंदर ले जाएंगे तो टू के का टू के मल्टीप्लाई करोगे आएगा four k square plus six k plus two k plus three whole upon three. Factor करना थोड़ा यहाँ पर पॉसिबिलिटी कम लग रही है, इसलिए हम पूरा इसको सॉल्व करके रखते हैं। देखो क्या रिजल्ट आता है, four k cube plus six k square minus k plus three, three को अंदर ले जाओ तो तीन चौक बारह, बारह के स्क्वायर, देखो छः दो आठ है, आठ सौ चौबीस प्लस का चौबीस के प्लस का three upon three is equal to, देखो four k cube six k square और बारह के स्क्वायर अठारह के स्क्वायर प्लस अठारह के स्क्वायर माइनस का के और प्लस का चौबीस के, तो प्लस का तेईस के प्लस का थ्री अपान थ्री। देखो ये लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू हम सॉल्व करके लाए, ठीक है। अब राइट हैंड साइड में हम मान के चलेंगे कि n को k प्लस वन लिखेंगे और ये रिजल्ट आना चाहिए, ठीक है। तो टेकिंग आर एच एस हम करते हैं, taking R H S for n is equal to k plus one. अब हम इसको फैक्टराइज करके ये लाना संभव थोड़ा ए, संभव तो है, देखिए अब आप कहेंगे अच्छा आप ही बता रहे हो संभव नहीं है, संभव है लेकिन हम नहीं करेंगे। Taking R H S, taking R H S for n is equal to k plus one, R H S में n को रखो k प्लस वन, तो क्या आएगा, यह आएगा k plus one in bracket four k plus one का whole square plus six k plus one minus one.
whole upon three. अगर ये कैलकुलेशन भगवान की दया से सही है तो ये रिजल्ट यही आएगा। अब एक तो हम छोड़ दें, कहीं से सॉल्व कर लेना वो आ जाएगा। आप कहेंगे अच्छा बेटा, और कहीं गलत हुआ तो कमेंट में हमारी हालत ख़राब कर दोगे। तो ये आएगा के प्लस वन, देखो अब आएगा फोर, इसका होल स्क्वायर खोलते हैं तो आएगा k square plus two k plus one plus six k plus six minus one है होल अपान थ्री। जगह थोड़ा कम है, जगह कम नहीं है, राइटिंग गंदी है। तो के प्लस वन ब्रैकेट में क्या बचेगा, देखो ये फोर के स्क्वायर आएगा, थोड़ा डायरेक्ट करेंगे, ये फोर के स्क्वायर आएगा। अब देखिए प्लस का चार दूनी आठ, प्लस का आठ के होगा और प्लस का छः क्या होगा, तो आठ से चौदह के, तो प्लस का चौदह के हो जाएगा। कैलकुलेशन देखे रहिएगा, ठीक है। प्लस का फोर आएगा, है, प्लस का चार आएगा और छः चार दस आएगा और दस माइनस एक नौ आएगा, तो प्लस का नौ आएगा, होल अपान थ्री आएगा, है ना। अब के को अंदर ले जा रहे हैं, के अंदर जाए क्या बन जाएगा, ये आएगा फोर के क्यूब प्लस चौदह के square plus nine k plus four k square plus चौदह के प्लस नाइन आए, चौदह के प्लस नाइन, नाइन तो आएगा भाई, तीन तरह का नौ, क्या बात है भाई, देख नहीं रहे हो, ये भी तो नाइन आएगा, वही मैं कहूँ गड़बड़ हो रहा है। होल अपान थ्री, देखो फोर के क्यूब, अरे वाह मिल गया, चौदह के स्क्वायर, चौदह चार अट्ठारह के स्क्वायर, अरे वाह बेटा हम भी राजा बेटा हो गए, प्लस अठारह के स्क्वायर हो गए राजा बेटा। और क्या बचा, चौदह और नौ, नौ चार तेरह, तेईस के, अरे वाह ये राजा बेटा हो गए, और प्लस नौ होल अपान थ्री, यही तो आर एच एस है, is equal to right hand side, ये दिख रहा है पूरा दिख रहा है, इज इक्वल टू, इसमें लिख देंगे यहाँ पर is equal to R H S. So given expression is true for n is equal to k plus one, it, it means it is true for all the values of n, ठीक है। हम बोलते भी जा रहे हैं इसलिए इस राइटिंग का इफेक्ट आपके ऊपर नहीं पड़ना चाहिए। तो this is the seventh question, ठीक है।